तीज आने वाला है और आज मैं आपके लिए तीज की खास मिठाई अनरसा की recipe लेकर आई हूँ, जिसे आप अपने घर पर बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी बना सकती हैं। यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और आप इसे ज़रूर बनाएँ।
नमस्ते दोस्तों, Bhanuja - The Homemaker में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए video शुरू करते हैं।
इसके लिए मैंने दो कटोरी चावल का आटा लिया है, जिसे मैंने घर पर बनाया है और इस, इसे मैं एक थाली में इस तरह से रख लूँगी ताकि हमें डालने में आसानी हो। और वहीं पर मैंने एक कप चीनी लिया है, एक कटोरी। अब मैंने कढ़ाई गरम कर लिया है और उसमें एक टेबलस्पून मैंने घी डाल करके इस तरह फैला लेंगे ताकि कढ़ाई में चिपके नहीं डो। और उसी कटोरी में मैंने एक कप पानी लिया है और इसे अब हम डाल देंगे। ये देखिए मैंने डाल दिया है। और पानी में जब उबाल आ जाएगा तब उसमें हम चीनी डाल देंगे और चीनी के घुलने तक हम इसे पकाएंगे। ये देखिए चीनी घुल गया है और वो उसमें उबाल भी आ गया है। अब इसमें हम चावल का आटा थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे और इस तरह से मिलाएंगे। हम इसे मीडियम आंच पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे। ये अभी देखने में आपको पतला लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये जैसे जैसे हम इसको मिलाएंगे ये गाढ़ा होते जाएगा। ये देखिए ये गाढ़ा होने लगा है। हम इसे लगातार चलाते हुए इस तरह से डो जैसा बना लेंगे। अच्छी तरह से इसको, इसका पानी अच्छी तरह से सुखा लेंगे और ये डो जैसा बन जाएगा। ये देखिए ये कढ़ाई से अलग हो गया है, अब इसमें चिपक नहीं रहा। अब इसे हम कटोरे में निकाल लेते हैं और इसमें जो बचा है उसको हम चाकू से निकाल लेंगे। अब इसको हम ढक करके दस मिनट के लिए रख देंगे। आप इसे आधा घंटा के लिए भी रख सकती हैं। अब हम इसे देख लेते हैं दस मिनट के बाद। ये देखिए ये अभी बहुत गर्म है। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब हम इसमें हाथों में थोड़ा सा घी ले करके और इसे अच्छी तरह से मिला करके सॉफ्ट डो बना लेंगे। ये देखिए मैंने पचास ग्राम सफ़ेद तिल लिया है। आप इसके बदले खसखस भी ले सकती हैं अनारसे को कोट करने के लिए। अब मैंने नींबू के आकार का लोई ले लिया है और हाथों में घी लगा करके गोल बना लेंगे। अब और इसे तिल में इस तरह से कोटिंग कर लेंगे। मैंने एक तरफ ही किया है, अगर आप दोनों तरफ करना चाहती हैं तो दोनों तरफ से कर सकती हैं।
और इसे प्लेट में रखते जाएंगे। इसी तरह हम छोटी-छोटी लोई लेकर के, आप छोटा या बड़ा अपनी पसंद के अनुसार ले सकती हैं लोई। और इस तरह से तीन उंगली का ऐसे प्रयोग करते हुए हम उसमें कोटिंग कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। हम थोड़ा सा गोल वाला अनारसा भी बना लेते हैं। ये देखिए, इसे हम इस तरह से कर देंगे ताकि जो तिल है वो अच्छी तरह से उसमें कोट हो जाए। अब ये थोड़ा सा हमने बड़ा अनारसा भी बना लिया चपटा करके। इसी तरह हम सभी डो से इस अनारसा बना लेंगे। ये देखिए, इतना अनारसा तैयार हो गया है। अब हमने घी गरम कर लिया है। आप घी के बजाय रिफाइंड भी ले सकती हैं। और इसे मीडियम गरम कर देंगे और उसमें हमने एक एक करके अनारसा डाल दिया है। आँच को आपको लो से मीडियम रखना है। जब एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसे दूसरी तरफ पलट देंगे। झारे से हम घी को अनारसे के ऊपर हल्का हल्का पुश कर देंगे ताकि अगर कम घी भी है तो अच्छे से अनारसा पक जाए। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है अनारसा का। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो हम इसे अब निकाल लेते हैं। अब हम जो बाकी बचा हुआ अनारसा है उसे डाल देंगे और इसे भी हम लो टू मीडियम आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। इस तरह से हल्का हल्का पलट पलट देंगे इसको। और ये भी हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। अब ये जो गोली है अनरसा की जो हमने गोल गोल बनाई थी, इसे भी हम गोल गोल चलाते हुए इसे, इसे भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए अनरसा हमारा बनकर तैयार हो गया है।
अनरसा तीज और दीपावली की खास मिठाई है, तो आप भी इसे ज़रूर अपने घर में बनाइएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर recipe अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, इसे बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद।